नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आप सभी का दृष्टि परिवार में। मेरे साथ डॉक्टर विकास सिंह के साथ आप भारतीय संविधान तथा राजव्यवस्था को आरएस के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं। दोस्तों, आज हम सब एक ऐसे टॉपिक पर चर्चा करेंगे जो कि संविधान के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है और इसको लेकर बहुत सारे तथ्य अलग-अलग किताबों में अलग-अलग तरह से दे रहे हैं। लेकिन चूंकि आप आरएस की तैयारी कर रहे हो तो आप तक सही तथ्यों का पहुंचना जरूरी है और इसके लिए हम सीधे संविधान सभा के रिसोर्सेज का प्रयोग करेंगे। साथ के साथ इस संविधान सभा के टॉपिक में हम ना केवल संविधान सभा के अर्थ को समझेंगे बल्कि इसके इतिहास को भी देखेंगे। हम बात करेंगे कि भारत में संविधान सभा का गठन कैसे हुआ, संविधान सभा की कार्य प्रणाली क्या थी, कौन संविधान सभा का सभापति बना, कौन उपसभापति बना, किसके द्वारा संविधान सभा में अध्यक्ष की भूमिका का निर्वहन किया गया, कौन उपाध्यक्ष बना, संविधान निर्माण के लिए महत्वपूर्ण कौन-कौन सी समितियां गठित की गई, उसमें भी प्रारूप समिति का क्या कंट्रीब्यूशन या योगदान रहा है, संविधान सभा ने भारत में किन-किन भूमिकाओं का निर्वहन किया है, कैसे संविधान को आंशिक रूप से लागू किया गया, कैसे पूर्ण रूप से लागू किया गया, अनुच्छेद क्या होते हैं, अनुसूचियां क्या होती हैं, भाग क्या होते हैं, हमारे संविधान पर किन-किन विदेशी स्रोतों का प्रभाव पड़ा है, इन सारी बातों को हम संविधान सभा में लेंगे। साथ के साथ चूंकि आप आरएस प्री की तैयारी कर रहे हो तो राजस्थान का संविधान सभा में क्या योगदान रहा है, राजस्थान से संविधान सभा में कितने सदस्यों ने कहां-कहां से भागीदारी की है, उसे भी हम संविधान सभा के टॉपिक के परिप्रेक्ष्य में लेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों कि संविधान सभा का अर्थ क्या है या संविधान सभा की आवश्यकता होती क्यों है। तो दुनिया के जितने भी बड़े लोकतांत्रिक देश हैं वहां पर संविधान निर्माण का कार्य एक प्रतिनिधि संस्था के द्वारा किया जाता है, लोगों के प्रतिनिधि समूह के द्वारा किया जाता है इस प्रतिनिधि समूह को ही संविधान सभा की संज्ञा दी जाती है, क्योंकि आज जनसंख्या और क्षेत्रफल की दृष्टि से बड़े-बड़े देशों का अस्तित्व विद्यमान है, जिसमें यह संभव नहीं है कि सारी जनता एक जगह एकत्रित हो और अपने लिए स्वयं सीधे संविधान का निर्माण कर ले। तो संविधान निर्माण का कार्य जिस संस्था के द्वारा किया जाता है उसी को हम सरल भाषा में किसकी संज्ञा दे सकते हैं? संविधान सभा की संज्ञा दे सकते हैं। तो संविधान सभा ही वह संस्था है जिसके द्वारा संविधान का निर्माण किया जाता है। अब संविधान का निर्माण क्यों किया जाता है, क्या होता है संविधान? तो किसी भी देश के शासन को चलाने के लिए सबसे आवश्यक या अपरिहार्य तत्व कहा जाए तो वो संविधान माना जाता है। कैसा भी देश हो, चाहे वह लोकतांत्रिक है या गैर लोकतांत्रिक है, शासन चलाने के लिए सबसे आवश्यक तथा अपरिहार्य तत्व की बात की जाए तो वो क्या माना जाता है? संविधान माना जाता है। अब ये संविधान होता क्या है? तो संविधान ज्यादा कुछ नहीं, नियमों या कानूनों का समूह होता है। ये नियम अलिखित भी हो सकते हैं, ये नियम और कानून लिखित भी हो सकते हैं। तो लिखित या अलिखित नियमों या कानूनों का वह समूह जिसके अनुसार किसी भी देश के शासन को चलाया जाता है, उसी को हम किसकी संज्ञा देते हैं? संविधान की। और उस संविधान का निर्माण जिस संस्था के द्वारा किया जाता है उसे संविधान सभा की संज्ञा दी जाती है। संविधान के द्वारा ही न केवल शासन के तीनों अंगों अर्थात कार्यपालिका, एग्जीक्यूटिव, व्यवस्थापिका, लेजिस्लेचर, न्यायपालिका, जुडिशरी की स्थापना की जाती है, अपितु संविधान ही किसी भी देश में जनता तथा सरकार के बीच में संबंधों का निर्धारण भी करता है। सरल भाषा में कहा जाए, कहां तक हमारे अधिकार होंगे, कहां तक सरकार उन पर प्रतिबंध लगा सकती है, इन सारी बातों का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो वह संविधान के द्वारा ही किया जाता है। अब पहले संविधान सभा की अगर हम बात करें तो 1787 में फिलाडेल्फिया सम्मेलन, जिसके द्वारा अमेरिका के संविधान का निर्माण किया गया, उस फिलाडेल्फिया सम्मेलन को पहली संविधान सभा की संज्ञा दी जाती है। अमेरिकी संविधान का निर्माण जिस सम्मेलन में किया गया वो सम्मेलन माना जाता है फिलाडेल्फिया सम्मेलन।
लेकिन दोस्तों यहां पर हमें भारत के संविधान के परिप्रेक्ष्य में संविधान सभा का अध्ययन करना है। तो अगर हम बात करें भारत के परिप्रेक्ष्य में, तो भारत में संविधान तथा संविधान सभा की मांग अचानक से नहीं हुई, बल्कि भारत में संविधान निर्माण की मांग यहां के स्वतंत्रता आंदोलन के साथ जुड़ी हुई है। कहने का तात्पर्य है कि ऐसा नहीं है कि भारतीयों ने सोचा और सीधे ही 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू कर दिया। भारत में तो संविधान निर्माण की मांग बहुत पहले से ही स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान ही हो गई थी। तो पहले एक बार हम उन सारे विद्वानों के द्वारा, विचारकों के द्वारा जब जब संविधान और संविधान सभा की मांग की गई, हम उस इतिहास को देखेंगे। उसके पश्चात हम आएंगे कि कैसे भारत में संविधान सभा का गठन हुआ है। तो अगर हम बात करें भारत में संविधान सभा के इतिहास की, तो भारत में संविधान सभा की पहली झलक या जो पहली अभिव्यक्ति जिसके विचारों में हमें दिखाई देगी वो है 1895 में, और उनका नाम है बाल गंगाधर तिलक। तिलक ने 1895 में एक विधेयक या बिल रखा जिसे स्वराज्य विधेयक की संज्ञा दी जाती है, और इसी स्वराज्य विधेयक के माध्यम से पहली बार तिलक ने भारत में संविधान की मांग की। तो हम कह सकते हैं कि सर्वप्रथम 1895 में कौन हो जाएंगे? तिलक। और अगर हम विधेयक की बात करें तो वो विधेयक हो जाएगा स्वराज्य विधेयक। स्वराज्य विधेयक के माध्यम से तिलक पहले ऐसे भारतीय हैं जिन्होंने भारत में संविधान की मांग की थी। अब ध्यान दें दोस्तों, तिलक के विचारों में स्पष्ट रूप से संविधान सभा कहीं भी नहीं है। तिलक ने संविधान सभा शब्द का प्रयोग नहीं किया, लेकिन कहीं ना कहीं इन्होंने जो भारत के संदर्भ में भारत के लिए जो संविधान की मांग की, इसलिए कहा जाता है कि पहले जो बीज हमें दिखाई देते हैं वो किसके विचारों में दिखाई देते हैं? तिलक के। तिलक ने यह नहीं बताया कि संविधान कैसे बनेगा, कौन बनाएगा, कौन संविधान में निर्माण में सहभागिता करेगा, इन पर कोई चर्चा नहीं की। लेकिन आपसे कहा जाए कि पहला भारतीय जिसने भारत में संविधान की मांग की, चार व्यक्तियों के नाम अगर आपको विकल्प में दिए जाते हैं तो वहां पर आप किसका प्रयोग करोगे? तो बाल गंगाधर तिलक का। इसी क्रम में समय गुजरता गया, 1919 का भारत शासन अधिनियम पारित हुआ, जिसे आप मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार की संज्ञा देते हो। इस मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार में ब्रिटिश सरकार के द्वारा यह निर्धारित किया गया कि भारत के संविधान के निर्माण का जो उत्तरदायित्व है वो ब्रिटिश संसद का है। अर्थात ब्रिटिश सरकार इस बात के लिए तैयार नहीं थी, इस बात के लिए रजामंद नहीं थी कि भारतीय अपने संविधान का निर्माण स्वयं करेंगे। उसने स्वयं ही अपने आप ही यह उत्तरदायित्व ले लिया कि भारत के संविधान का निर्माण किसके द्वारा किया जाएगा, तो ब्रिटिश संसद के द्वारा किया जाएगा। अब सोचकर देखिए कि क्या ब्रिटिश सरकार के द्वारा जो इस बात का निर्धारण किया गया उसे भारतीय स्वीकार करेंगे? बिल्कुल नहीं। संविधान हमारा, देश हमारा, ब्रिटेन कौन होता है जो हमारे संविधान का क्या करेगा, निर्माण करेगा। तो जैसे ही ब्रिटिश सरकार के द्वारा इस बात का निर्धारण किया गया तो विभिन्न भारतीय लोगों ने और उस समय के राजनीतिक दलों ने इस बात का विरोध करना शुरू कर दिया। लेकिन आपसे प्रश्न रखा जाए कि किस अधिनियम में ब्रिटिश सरकार ने यह उत्तरदायित्व लिया कि वह भारत के संविधान का निर्माण करेगी, चार विकल्प आपको दिए जाएं तो वहां पर हमारा जो आंसर होगा वो होगा 1919 का भारत शासन अधिनियम, जिसे हम मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार की संज्ञा देते हैं। तो अगला पॉइंट हम यहां पर ले सकते हैं, सारी बातें हम पॉइंटों में लिखेंगे। 1919 के अधिनियम कहा जाए तो भारत शासन अधिनियम, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, इसमें क्या कहा गया? भारत के भारत के संविधान का संविधान का निर्माण ब्रिटिश ब्रिटिश संसद का ब्रिटिश संसद का उत्तरदायित्व है। ऐसी बात किस अधिनियम में की गई? तो 1919 के अधिनियम में। अब इस चीज का व्यापक तौर पर विरोध होना शुरू हो गया। 1922 में महात्मा गांधी के द्वारा कहा गया कि भारत का संविधान भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा।
अगर इस तरह का स्टेटमेंट देकर आपको चार व्यक्तियों के नाम दिए जाएं तो वहां पर हम किसका नाम प्रयोग करेंगे? महात्मा गांधी का। क्यों कहा गांधी जी ने? तो हम देख रहे हैं दोस्तों कि 1919 के अधिनियम में ब्रिटेन ये कह रहा है कि भारत के संविधान निर्माण का उत्तरदायित्व किसका है? ब्रिटिश संसद का। तो महात्मा गांधी के द्वारा इस बात का पुरजोर विरोध किया गया। उन्होंने कहा कि भारतीय अपने संविधान का निर्माण स्वयं करेंगे, ब्रिटिश संसद के द्वारा या अन्य किसी भी विदेशी सत्ता के द्वारा थोपे गए संविधान को भारतवासी स्वीकार नहीं करेंगे। तो इस तरह के स्टेटमेंट देने वाले व्यक्ति कौन है? तो वो हो जाएंगे महात्मा गांधी। और कहीं ना कहीं इस संविधान सभा के जो बीज हैं वो वापस हमें किसके विचारों में दिखाई दे रहे हैं? महात्मा गांधी के। भली महात्मा गांधी ने स्पष्ट रूप से संविधान सभा शब्द का प्रयोग नहीं किया, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि भारत के संविधान का निर्माण भारतीय जनता के द्वारा या भारतीय जनता के प्रतिनिधियों के द्वारा किया जाएगा। इसकी कहीं ना कहीं अभिव्यक्ति किस रूप में मानी जा सकती है? संविधान सभा के रूप में। तो अगला स्टेटमेंट हम ले सकते हैं कि 1922 में महात्मा गांधी क्या प्रतिक्रिया दी इन्होंने? भारत के भारत के संविधान का निर्माण भारत के संविधान का निर्माण भारतीयों की भारतीयों की इच्छा के अनुसार भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा। इस तरह का वक्तव्य किसके द्वारा दिया गया? महात्मा गांधी के द्वारा। अब जब गांधी जी के द्वारा इस तरह का वक्तव्य जारी किया गया तो इस समय के जितने भी नेता थे सभी गांधी जी के सुर में सुर मिलाना शुरू किया कि हमारा तो खुद का क्या होना चाहिए, संविधान होना चाहिए। ब्रिटिश संसद के द्वारा दिए गए संविधान को हम तो स्वीकार नहीं करेंगे। अब कहीं ना कहीं ब्रिटिश शासन के ऊपर एक दबाव बनने लगा भारतीयों के संविधान निर्माण को लेकर। ऐसी स्थिति में 1927 में तत्कालीन भारत सचिव, भारत सचिव जो सबसे बड़ा पद होता था, संपूर्ण भारत के मामलों को देखता है, अठारह सौ अट्ठावन के भारत शासन अधिनियम में पहली बार ब्रिटिश ताज की ओर से भारत के शासन को चलाने के लिए भारत सचिव या भारत मंत्री के पद का गठन किया गया था, क्योंकि उससे पहले आपको ज्ञात है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में शासन था। अठारह सौ अट्ठावन से ही ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की समाप्ति कर भारत का शासन किसके अंतर्गत चला गया? ब्रिटिश शासन के अंतर्गत चला गया। तो ब्रिटिश ताज की ओर से भारत के शासन को चलाने के लिए एक नवीन पद का गठन किया गया जो कि भारत मंत्री या भारत सचिव कहलाता था। तो 1927 में इस समय के भारत सचिव, जिनका नाम था लॉर्ड बर्कनहेड, उन्होंने भारतीयों को एक चुनौती दी, एक चैलेंज किया कि क्या संविधान की मांग किए पड़े हो, अगर दम है तो किसका निर्माण करके दिखाओ, संविधान का निर्माण करके दिखाओ। अब दोस्तों आपको ज्ञात है कि संविधान बनाना आसान काम तो है नहीं, क्योंकि संविधान क्या है, नियमों और कानूनों का समूह है। नियम और कानून बनाने के लिए उसके जानकार का होना क्या है, आवश्यक है। तो बर्कनहेड ने हमें एक चुनौती दी कि संविधान की मांग मत करो, बल्कि एक संविधान का निर्माण करके लाओ, एक ड्राफ्ट बना के लाओ, एक प्रोजेक्ट बना कर लाओ, जिससे लगे कि हाँ आप अपने संविधान का क्या कर सकते हो, निर्माण कर सकते हो। अब ऐसी स्थिति में मोतीलाल नेहरू के द्वारा उनकी चुनौती को स्वीकार किया गया और 1928 में इतिहास में आप पढ़ते हो जिस नेहरू रिपोर्ट को रखा गया था, उस नेहरू रिपोर्ट के माध्यम से पहली बार भारत में संविधान निर्माण का प्रयत्न किया गया। यह अलग बात है कि मोतीलाल नेहरू का ये जो प्रयास था, ये जो प्रयत्न था, वो असफल हो गया, फ्लॉप हो गया। लेकिन फिर आपसे कहा जाए कि संविधान निर्माण का पहला प्रयत्न भारत में किसके द्वारा किया गया, तो वो व्यक्ति कौन हो जाएंगे, मोतीलाल नेहरू। तो अगला पॉइंट हम ले सकते हैं 1928 मोतीलाल नेहरू, कौन सी रिपोर्ट रखी गई? नेहरू रिपोर्ट संविधान निर्माण का संविधान निर्माण का प्रथम प्रयास नेहरू रिपोर्ट के माध्यम से। लेकिन प्रयास कैसा हो गया?
परंतु प्रयत्न कैसा हो गया तो असफल हो गया। भले ही असफल हो गया, लेकिन पहला प्रयास किसके द्वारा किया जा रहा है तो वो व्यक्ति हो जाएंगे मोतीलाल नेहरू। अभी तक दोस्तों हम देख रहे हैं कि संविधान सभा शब्द का प्रयोग स्पष्ट रूप से किसी के द्वारा नहीं किया गया, हर कोई संविधान की मांग किए पड़ा हुआ है। लेकिन, लेकिन पहली बार भारत में अगर कहा जाए कि औपचारिक रूप से संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की मांग करने वाला भारतीय कौन है, तो वो हो जाएंगे मानवेंद्र नाथ रॉय, जिन्हें हम भारत में साम्यवादी आंदोलन के जनक की भी संज्ञा देते हैं। 1934 में एम एन रॉय या मानवेंद्र नाथ रॉय पहले भारतीय हैं जिन्होंने स्पष्ट रूप से, औपचारिक रूप से भारत में संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की मांग की। तो आपसे सीधे प्रश्न रखा जाए कि संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की औपचारिक मांग भारत में पहली बार किसके द्वारा की गई? चार व्यक्तियों के नाम अगर विकल्प में हैं तो फिर हमें किसका प्रयोग करना है? तो ऐसी स्थिति में हमें मानवेंद्र नाथ रॉय के नाम का क्या करना है, प्रयोग करना है। तो यहीं पर अगला पॉइंट हम ले सकते हैं, 1934 एम एन रॉय, मानवेंद्र नाथ रॉय औपचारिक रूप से, औपचारिक रूप से सर्वप्रथम संविधान सभा के माध्यम से, संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की, संविधान निर्माण की मांग की। तो स्पष्ट रूप से औपचारिक रूप से मांग करने वाला पहला भारतीय कहा जाए तो वो व्यक्ति कौन निकलकर सामने आ रहा है, तो वो हो जाएंगे एम एन रॉय या मानवेंद्र नाथ रॉय। अब ये तो व्यक्तिगत तौर पर हुई। अगर आपसे यहीं पर प्रश्न रखा जाए कि राजनीतिक दल के रूप में या पार्टी के रूप में पहली बार संविधान सभा के माध्यम से संविधान की मांग करने वाला कौन सा दल है, तो जब दल की बात आती है तो हमें याद रखना है कि स्वराज्य पार्टी पहला ऐसा राजनीतिक दल है जिसने संविधान सभा के माध्यम से संविधान की मांग की थी। यह अलग बात है कि कांग्रेस की कार्य समिति ने भी बात की थी, लेकिन स्पष्ट रूप से जब दल की बात आती है तो वहां पर हम कांग्रेस नहीं बल्कि स्वराज्य पार्टी को लेते हैं। तो व्यक्तिगत तौर पर कहा जाए तो एम एन रॉय, दल के स्तर पर बात की जाए तो हम कौन से दल को लेंगे? स्वराज्य पार्टी। तो अगला पॉइंट हम ले सकते हैं, स्वराज्य पार्टी प्रथम ऐसा, स्वराज्य पार्टी प्रथम ऐसा राजनीतिक दल है जिसने जिसने संविधान सभा के माध्यम से, संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की, संविधान निर्माण की मांग की। तो दोनों बातें अलग-अलग हैं। व्यक्तिगत तौर पर कहा जाए तो हमें एम एन राय का नाम प्रयोग करना है, दल के रूप में बात की जाए तो हमें किसका नाम प्रयोग करना है? स्वराज्य पार्टी का। अब हम देख रहे हैं कि संविधान सभा शब्द प्रयुक्त होने लगा। अब बात उठी कि संविधान सभा का गठन कैसे किया जाए, किस आधार पर किया जाए। तो इस चीज को खुलासा किया या क्लियर किया 1938 में, और वो व्यक्ति हो जाएंगे जवाहरलाल नेहरू। 1938 में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहा गया कि संविधान सभा का जो गठन है वो भारतीय जनता के द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर किया जाएगा। तो फिर आपसे प्रश्न रखा जाए कि वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की मांग किसके द्वारा की गई, तो ऐसी स्थिति में हमें जवाहरलाल नेहरू का प्रयोग करना है। क्या होता है वयस्क मताधिकार? तो वयस्क मताधिकार से अभिप्राय है दोस्तों कि बिना किसी भेदभाव के एक निश्चित आयु में सभी को समान रूप से मत देने का अधिकार प्रदान करना, चाहे जाति, वर्ग, धर्म कुछ भी हो, शैक्षणिक स्थिति, वित्तीय स्थिति कुछ भी हो, बिना किसी भेदभाव के सभी को समान रूप से मत देने का अधिकार वयस्क मताधिकार कहलाता है। या हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं, एक व्यक्ति एक वोट का सिद्धांत किस नाम से जाना जाता है? वयस्क मताधिकार के नाम से। भारत में शुरुआती दौर में वयस्क मताधिकार के अंतर्गत 21 वर्ष की आयु का निर्धारण किया गया था, लेकिन 61वें संविधान संशोधन अधिनियम 61 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1989 के माध्यम से इसे घटाकर कितना कर दिया गया? 18 वर्ष कर दिया गया। तो वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की मांग करने वाला भारतीय कौन है? तो वो कौन हो जाएंगे? जवाहरलाल नेहरू। तो अगला पॉइंट हम ले सकते हैं, 1938 जवाहरलाल नेहरू वयस्क मताधिकार के आधार पर, वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के, संविधान सभा के गठन की मांग की। किस आधार पर मांग की जा रही है? तो वयस्क मताधिकार के आधार पर। समय क्या चल रहा है? 1938 चल रहा है। अब इसी दौरान आपको ज्ञात होगा कि 1939 में द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई। अंग्रेजों को भारत की सेना की आवश्यकता थी। अंग्रेजों ने भारतीयों को एक लॉलीपॉप दिया कि आप अपनी सेना हमें दीजिए, युद्ध के बाद किसका निर्माण कर लीजिएगा? संविधान सभा का निर्माण कर लीजिएगा। अर्थात पहली बार अगस्त 1940 में ब्रिटिश शासन के द्वारा भारतीयों के संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की मांग को सैद्धांतिक या अस्थायी मंजूरी प्रदान की गई। अस्थायी मंजूरी से तात्पर्य है कि इससे पहले तो ब्रिटिश शासन इस बात के लिए ही तैयार नहीं था कि भारतीय अपने संविधान का निर्माण क्या करेंगे, स्वयं करेंगे। यहां पर आकर उसने कहा कि ठीक है, भारतीय अपने संविधान का निर्माण युद्ध के बाद किसके माध्यम से कर लेंगे? संविधान सभा के माध्यम से। तो अस्थायी मंजूरी या सैद्धांतिक स्वीकृति की बात की जाए तो ब्रिटिश शासन के द्वारा हमें कब प्रदान की गई, तो वो ईयर कौन सा हो जाएगा? 1940। तो अगला पॉइंट हम ले सकते हैं, अगस्त 1940 में ब्रिटिश शासन के द्वारा, ब्रिटिश शासन के द्वारा, ब्रिटिश शासन के द्वारा संविधान सभा के माध्यम से, संविधान सभा के माध्यम से भारतीयों के संविधान सभा के माध्यम से भारतीयों के संविधान निर्माण की मांग को, संविधान निर्माण की मांग को अस्थायी मंजूरी अस्थायी मंजूरी प्रदान की गई। अस्थायी मंजूरी या सैद्धांतिक स्वीकृति ब्रिटिश शासन के द्वारा संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की मांग को कब प्राप्त हुई, तो वो समय क्या हो जाएगा? 1940। समय गुजरता गया। इतिहास में आप पढ़ते हो दोस्तों कि 1942 में एक डेलीगेशन या मिशन आया था जिसे हम क्रिप्स मिशन की संज्ञा देते हैं। इस क्रिप्स मिशन में ब्रिटिश शासन के द्वारा पहली बार भारत में संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की मांग को पूर्ण मंजूरी प्रदान की गई। पूर्ण मंजूरी से तात्पर्य है कि ब्रिटिश शासन ने क्रिप्स मिशन में इस बात पर सहमति प्रदान की कि युद्ध के पश्चात भारतीय जनता वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा का गठन करेगी और उस संविधान सभा के द्वारा भारत के संविधान का निर्माण किया जाएगा। तो 1940 और 1942 में क्या अंतर है? यहां पर अस्थायी मंजूरी दी जा रही है, जबकि क्रिप्स मिशन में पूर्ण मंजूरी प्रदान की जा रही है। सीधे आपसे प्रश्न रखा जाता है कि निम्न में से किस योजना के अंतर्गत ब्रिटिश शासन के द्वारा भारतीयों के संविधान निर्माण की मांग को पूर्ण मंजूरी प्रदान की गई। अब चार विकल्प आपको हो, नेहरू रिपोर्ट में, क्रिप्स मिशन में, अगस्त प्रस्ताव में, सभी में। तो ऐसी स्थिति में हमारा आंसर क्या होगा? क्रिप्स प्रस्ताव या क्रिप्स मिशन में। तो अगला पॉइंट हम ले सकते हैं 1942 के क्रिप्स प्रस्ताव में, क्रिप्स प्रस्ताव में ब्रिटिश शासन के द्वारा, ब्रिटिश शासन के द्वारा संविधान सभा के माध्यम से, संविधान सभा के माध्यम से संविधान निर्माण की मांग को संविधान निर्माण की मांग को पूर्ण मंजूरी पूर्ण मंजूरी प्रदान की गई। अस्थायी 1940, पूर्ण की बात की जाए तो 1942। तो हम देख रहे हैं कि कैसे भारत में संविधान या संविधान सभा की मांग अचानक नहीं उठी है, बल्कि स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान ही साथ के साथ संविधान और संविधान सभा की मांग उठ रही है। अब यहां पर अर्थात क्रिप्स प्रस्ताव में पूर्ण मंजूरी दे दी गई कि युद्ध के पश्चात भारतीय जनता वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा का गठन करेगी और वो संविधान सभा भारत के संविधान का निर्माण करेगी। हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण बात कि 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आया। इसी कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत किसका गठन किया गया? संविधान सभा का गठन किया गया और इस संविधान सभा ने ही भारत के संविधान का निर्माण किया। अर्थात जिस वर्तमान भारतीय संविधान के अंतर्गत हम शासित होते हैं, उसका निर्माण या उसे मूल स्वरूप या उसे व्यवहारिक रूप जिस योजना के अंतर्गत प्राप्त हुआ है, वो योजना कौन सी मानी जाती है? कैबिनेट मिशन योजना। तो अक्सर एक सवाल पूछा जाता है कि संविधान सभा को मूल स्वरूप या व्यवहारिक रूप किस योजना के अंतर्गत प्रदान किया गया? चार योजनाएं विकल्प में हो तो वहां पर हमें कौन सी योजना को लेना होगा? कैबिनेट मिशन योजना। कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत ही संविधान सभा का गठन किया गया और उस संविधान सभा ने हमारे वर्तमान भारतीय संविधान का निर्माण किया। तो हमें थोड़ा सा विस्तार लेना होगा कैबिनेट मिशन योजना का, क्योंकि उसी के द्वारा भारत में संविधान सभा का क्या किया गया, गठन किया गया। तो अगला महत्वपूर्ण पॉइंट हम ले सकते हैं, 1946 में कैबिनेट मिशन कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत अंतर्गत संविधान सभा का संविधान सभा का गठन किया गया तथा तथा संविधान सभा ने संविधान सभा ने भारत के संविधान का संविधान सभा ने भारत के संविधान का निर्माण किया। संविधान किसने बनाया? संविधान सभा ने। संविधान सभा किसने बनाई? कैबिनेट मिशन योजना ने। यहीं पर ध्यान रहे दोस्तों, कई बार एक सरल सा प्रश्न पूछ लिया जाता है कि भारतीय संविधान का निर्माण किसके द्वारा किया गया, और एग्जामिनर पहला ही विकल्प आपको देता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, दूसरा दिया जाए मोतीलाल नेहरू, तीसरा दिया जाए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और चौथा हो संविधान सभा। तो हम जल्दबाजी में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को ले लेते हैं कि भारतीय संविधान का निर्माण डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया। नहीं, हमें हमेशा ध्यान देना है कि संविधान निर्माण डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने नहीं, बल्कि संविधान निर्माण का कार्य तो एक संस्था के द्वारा किया जा रहा है और वो संस्था किस नाम से जानी जाती है? संविधान सभा के नाम से। और इस संविधान सभा को व्यवहारिक रूप या मूल स्वरूप कौन सी योजना के अंतर्गत प्रदान किया गया है? चार योजनाएं हो तो वहां पर हमें किसका प्रयोग करना होगा? कैबिनेट मिशन योजना का। तो सबसे महत्वपूर्ण बात, कैबिनेट मिशन योजना ने ही संविधान सभा का गठन किया और संविधान सभा के द्वारा किसका निर्माण किया गया तो हो जाएगा भारतीय संविधान का। तो यहीं पर हमें थोड़ी सी परिचर्चा करनी होगी कैबिनेट मिशन योजना पर, क्योंकि उसी के द्वारा किसका निर्माण किया गया? संविधान सभा का। तो अगली हेडिंग यहीं पर हम ले लेते हैं थोड़ा सा, कैबिनेट मिशन तथा संविधान सभा, cabinet mission and constitutional assembly. पढ़ने को तो आप इतिहास में भी कैबिनेट मिशन को पढ़ते हो, लेकिन पॉलिटी में हमें कैबिनेट मिशन की केवल उन्हीं बातों को लेना है जिसका संबंध किससे है? संविधान सभा से है। अर्थात हम उन्हीं बातों को लेंगे जो संविधान सभा से जुड़ी हुई है। पहली बात, क्या है कैबिनेट मिशन, क्यों आया, कब आया, उद्देश्य क्या था? तो आप सभी को ज्ञात होगा कि 24 मार्च 1946 को भारत में एक मिशन या डेलीगेशन आया जिसे कैबिनेट मिशन की संज्ञा दी जाती है। यह बेसिकली इसलिए आया कि कैसे संविधान सभा का गठन किया जाए और कैसे भारतीयों को शांतिपूर्ण ढंग से सत्ता का हस्तांतरण किया जाए। इसी उद्देश्य को लेकर 24 मार्च 1946 को तीन व्यक्तियों का समूह, जिसे कैबिनेट मिशन की संज्ञा दी जाती है, भारत आया। अब कई बार एक सिंपल सा प्रश्न रखा जाता है आपसे कि निम्न में से कौन कैबिनेट मिशन से संबंधित नहीं है। तो दोस्तों, नहीं का आंसर हम तभी दे पाएंगे जब हमें एग्जैक्टली पता हो कि कौन-कौन कैबिनेट मिशन से संबंधित है। तो अगर हम बात करें कैबिनेट मिशन के तीनों सदस्यों की, तो सबसे पहला इसमें जो शामिल है वो है लॉर्ड पैथिक लॉरेंस, जो कि इस मिशन के क्या थे, अध्यक्ष भी थे। दूसरा सर स्टैफर्ड क्रिप्स, जो पहले भी 1942 में भारत आ चुके थे। तीसरे जो सदस्य थे ए वी अलेक्जेंडर। तो टोटल कितने सदस्य हो गए? तीन। कौन कौन से? एक लॉरेंस, एक क्रिप्स, एक अलेक्जेंडर। यहीं पर बात की जाए क्यों कहा जाता है इस मिशन को कैबिनेट मिशन, तो ये तीनों के तीनों व्यक्ति अर्थात लॉरेंस हो गए, क्रिप्स हो गए, अलेक्जेंडर हो गए, ये तीनों के तीनों व्यक्ति ब्रिटिश मंत्रिमंडल में कैबिनेट मंत्री का ओहदा रखते थे, कैबिनेट मंत्री का दर्जा रखते थे। इसीलिए इस डेलीगेशन या समूह को किसकी संज्ञा दी गई? कैबिनेट मिशन की संज्ञा दी गई। अब कैबिनेट मिशन ने भारत आकर भारतीय नेताओं से बातचीत की तथा 16 मई 1946 को इसने संविधान सभा के बारे में कुछ बातें निर्धारित की। क्या निर्धारित की? अगर हम कुछ निर्धारण की बातें देखें, क्या निर्धारित की, तो पहली बात जो इसके द्वारा निर्धारित की गई कैबिनेट मिशन के द्वारा, क्या कि संविधान सभा का जो चुनाव होगा वो कैसे होगा? अप्रत्यक्ष होगा। याद कीजिए दोस्तों, हमारी मांग क्या थी? प्रत्यक्ष की। महात्मा गांधी ने कहा कि भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा। जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा, लेकिन कैबिनेट मिशन ने भारतीयों की मांगों को ठुकरा दिया। उसने कहा कि संविधान सभा का गठन भारतीय जनता के द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष रूप से नहीं किया जाएगा, बल्कि कैसे किया जाएगा? अप्रत्यक्ष रूप से, इनडायरेक्टली किया जाएगा। कौन करेगा? तो प्रांतीय प्रांतीय विधानसभाओं के, प्रांतीय विधान सभाओं के सदस्यों द्वारा किसका चुनाव किया जाएगा? संविधान सभा का। फिर इसे समझिए। पहली बात, किसने किसके बारे में निर्धारित की? कैबिनेट मिशन ने निर्धारित की। किसको लेकर निर्धारित की? संविधान सभा को लेकर निर्धारित की। क्या निर्धारित की? चुनाव कैसे होगा? अप्रत्यक्ष। कौन करेगा? प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्य करेंगे। क्या भारत की जनता करेगी? नहीं। इसीलिए कई बार आपसे एक प्रश्न रखा जाता है कि भारतीय संविधान निर्माण का कार्य संविधान सभा के द्वारा किया गया। मान लीजिए आपको कथन ए दिया जाए और दूसरा कथन दिया जाए आपको कि संविधान सभा का गठन भारतीय जनता के द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष रूप से किया गया। तो पहला कथन तो क्या हो जाएगा? सही, कि संविधान निर्माण किसने किया? तो संविधान सभा ने किया। लेकिन अगर हम दूसरे कथन पर विचार करें कि क्या संविधान सभा भारतीय जनता के द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष रूप से चुनी गई? नहीं। मांग थी हमारी प्रत्यक्ष की, तो हमें इस चीज को ध्यान देना है कि मांग थी लेकिन कैबिनेट मिशन के द्वारा उसे क्या कर दिया गया? ठुकरा दिया गया। ऐसा नहीं कि हम भावनात्मक हो जाएं कि हमारा ही संविधान है तो हमने ही बनाया होगा। नहीं, कैबिनेट मिशन के द्वारा भारतीय जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से संविधान सभा के गठन की मांग को क्या कर दिया गया? ठुकरा दिया गया। दूसरी बात जो कैबिनेट मिशन ने संविधान सभा को लेकर निर्धारित की, क्या? तो दूसरी बात निर्धारित की गई कि संविधान सभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होगी? 389 होगी। अब दोस्तों ये सदस्य संख्या हमें ज्ञात होनी चाहिए। टोटल सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई? 389। किसके द्वारा निर्धारित की गई? कैबिनेट मिशन के द्वारा। किसको लेकर निर्धारित की गई? संविधान सभा को लेकर। और अगर इसका भी अगर मैं विस्तार करूं तो इस 389 में कहा गया कि 292 सदस्य कहां से चुने जाएंगे?
तो 292 सदस्य ब्रिटिश प्रांत से चुने जाएंगे, 93 सदस्य देसी रियासत या प्रिंसली स्टेट से चुने जाएंगे। उस समय आपको पता है कि भारत ब्रिटिश प्रांत जिसका शासन सीधे गवर्नर जनरल करता था, गवर्नरों के माध्यम से करता था, वो ब्रिटिश प्रांत कहलाते थे। वहां से कितने? 292। 93 कहां से चुने जाएंगे? देसी रियासतों से। भारत के एक हिस्सा वो भी था जहां पर देसी रियासतों के माध्यम से शासन हो रहा था। तो संविधान सभा में 389 में देसी रियासतों को कितनी सीटें प्रदान की गई? 93। और चार सदस्य कहां से आएंगे? तो चार सदस्य की अगर हम बात करें तो ये चार सदस्य चीफ कमिश्नरी क्षेत्रों से चुने जाएंगे। तो बात उठती है कि चीफ कमिश्नरी क्षेत्र क्या होता है। तो जैसे दोस्तों वर्तमान में संघ शासित प्रदेश या यूनियन टेरिटरी होते हैं, वैसे ही उस समय इन्हें क्या नाम दिया गया? चीफ कमिश्नरी क्षेत्र। और वो उस समय कितने थे? चार। आपसे मान लीजिए इन चारों के नाम पूछ लिए जाए या इस तरीके का एग्जामिनर आपसे प्रश्न रख दे कि निम्न में से किस चीफ कमिश्नरी क्षेत्र ने संविधान सभा में भागीदारी नहीं की, तो नहीं का आंसर हम तभी दे पाएंगे जब हमें उन चारों चीफ कमिश्नरी क्षेत्रों के नाम ज्ञात हो। कौन से चार चीफ कमिश्नरी क्षेत्र थे? तो अगर हम चार चीफ कमिश्नरी क्षेत्र की बात करें, एक था दोस्तों उस समय दिल्ली, जो कि वर्तमान दिल्ली है। दूसरा राजस्थान से बात करें अजमेर मेरवाड़ा, दूसरा केंद्र, दूसरा चीफ कमिश्नरी क्षेत्र था। तीसरा कुर्ग, जो कर्नाटक में है। बेसिकली इसका नाम कोडगु था, लेकिन इसके उच्चारण में थोड़ी सी दुविधा आ रही थी, इसलिए अंग्रेजों ने नाम शॉर्ट में करके क्या कर दिया, कुर्ग। और चौथा जो था वो था बलूचिस्तान, जो वर्तमान में आप पाकिस्तान में देखते हो। ये चारों उस समय के क्या थे? चीफ कमिश्नरी क्षेत्र थे। दिल्ली, अजमेर मेरवाड़ा, कुर्ग और चौथा कहा जाए तो बलूचिस्तान। तो टोटल सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई? 389। किसने निर्धारित की? कैबिनेट मिशन योजना ने। किसके निर्धारित की? संविधान सभा की। उस 389 में अगर कहा जाए कि ब्रिटिश प्रांतों से कितने? 292, देसी रियासतों से 93, चीफ कमिश्नरी क्षेत्रों से 4, अगर एग्जामिनर आपसे ब्रिटिश प्रांत शब्द का प्रयोग नहीं करके ब्रिटिश भारत शब्द का प्रयोग करता है तो फिर उसमें ब्रिटिश प्रांत और चीफ कमिश्नरी क्षेत्र दोनों शामिल हो जाएंगे। तो ऐसी स्थिति में हमारा आंसर होगा 296। लेकिन अलग-अलग बात करें, ब्रिटिश प्रांत से 292, 93 देसी रियासतों से, 4 चीफ कमिश्नरी क्षेत्रों से होंगे। तीसरी बात, संविधान सभा में एक सदस्य कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करेगा? तो कैबिनेट मिशन ने कहा कि संविधान सभा का एक जो सदस्य है वो 10 लाख की जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करेगा। एक सदस्य बराबर कितनी जनसंख्या? 10 लाख। और समस्त जनसंख्या को मोटे तौर पर तीन भागों में वर्गीकृत कर दिया गया। कौन से तीन भाग? एक सामान्य या साधारण, दूसरा मुस्लिम और तीसरा कहा जाए तो सिख। इन तीन भागों में समस्त जनसंख्या को क्या कर दिया गया? वर्गीकृत कर दिया गया। चौथी बात जो कैबिनेट मिशन योजना ने संविधान सभा को लेकर निर्धारित की, क्या कि देसी रियासतें प्रिंसली स्टेट्स, और देसी रियासतें भी हमने देखा कितनी सीटें रखी गई थी, 93। देसी रियासतों के प्रतिनिधि संविधान सभा में कैसे होंगे? तो कहा गया इसका निर्धारण देसी रियासतें और संविधान सभा की जो वार्ता समिति है वो आपस में मिलकर निर्धारित करेगी। और ये निर्धारण हुआ कि देसी रियासतों के प्रतिनिधि संविधान सभा में मनोनीत होंगे, नॉमिनेटेड होंगे। तो अगली महत्वपूर्ण बात, देसी रियासतों के प्रतिनिधि क्या होंगे? मनोनीत होंगे, वहां पर चुनाव नहीं होगा। अगली महत्वपूर्ण बात जो कैबिनेट मिशन ने निर्धारित की कि जब तक संविधान सभा के द्वारा नए संविधान का निर्माण नहीं हो जाता है तब तक सभी राजनीतिक दलों को मिलाकर किसका निर्माण किया जाएगा? सभी राजनीतिक दलों को मिलाकर अंतरिम सरकार या इंटरिम गवर्नमेंट का निर्माण किया जाएगा। इतिहास में आप पढ़ते हो कि जवाहरलाल नेहरू की उपाध्यक्षता में कुल 12 सदस्यीय अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। तो अंतरिम सरकार का प्रावधान भी किसके द्वारा किया गया? कैबिनेट मिशन योजना के द्वारा। तो सरल शब्दों में कहा जाए क्या-क्या बातें निर्धारित की? पहला, चुनाव कैसे होगा? अप्रत्यक्ष। कौन करेगा? प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्य करेंगे। क्या भारत की जनता करेगी? नहीं। टोटल कितने सदस्य होंगे? 389। उसमें से ब्रिटिश प्रांतों से कितने होंगे? 292। देसी रियासतों से कितने होंगे? 93। चीफ कमिश्नरी क्षेत्रों से कितने होंगे? 4।
एक सदस्य कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करेगा? 10 लाख। देशी रियासतों के प्रतिनिधि क्या होंगे? मनोनीत। जब तक संविधान नहीं बनता तब तक किसका प्रावधान किया गया? अंतिम सरकार का। अब दोस्तों बारी आई चुनाव की। चुनाव से हालांकि एग्जाम में तो प्रश्न कम पूछे जाते हैं, लेकिन चुनाव हमें यह समझने में मदद करता है कि आखिर भारत का विभाजन हुआ क्यों। तो जुलाई अगस्त 1946 में कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत कुल 296 सदस्यों के लिए चुनाव हुए। कितने सदस्यों के लिए? कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत कुल 296 सदस्यों के लिए चुनाव हुए। तो फिर आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि अभी तो हमने बात की कि संविधान सभा में जो कुल सदस्य होंगे वो कितने होंगे? 389। तो फिर चुनाव 296 के लिए क्यों हो रहा है? 296 के लिए चुनाव इसलिए हो रहा है क्योंकि अभी हमने पीछे चर्चा की थी कि देसी रियासतों के जो प्रतिनिधि हैं वो संविधान सभा में क्या होंगे? मनोनीत होंगे। तो 93 अगर हम निकाल दें 389 में से तो पीछे कितने बच गए? 296। 296 सदस्यों के लिए चुनाव हुआ। चुनाव के पहले कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग जो दो बड़े मुख्य दल थे, दोनों को लग रहा था कि दोनों एक दूसरे को बराबर की टक्कर देंगे। लेकिन जैसे ही चुनाव का रिजल्ट आया तो रिजल्ट कुछ हिलाने वाला था। कैसे हिलाने वाला था? तो कांग्रेस को तो सीटें मिली 208, मुस्लिम लीग को सीटें मिली मात्र 73, अदर या अन्य को सीटें मिली 15। कहां तो मुस्लिम लीग ये सोच रही थी कि वो कांग्रेस को क्या देगी, टक्कर देगी। कहां मुस्लिम लीग मात्र कितनी सीटों पर सिमट गई? 73 सीटों पर सिमट गई। मुस्लिम लीग को लगा अगर वो इस संविधान सभा में रहती है तो कांग्रेस उसके ऊपर हमेशा क्या रहेगी, हावी रहेगी। मुस्लिम लीग ने कहा कि हमें यह संविधान सभा मंजूर नहीं है, हमारा तो एक पृथक राष्ट्र होगा, वहां की एक पृथक संविधान सभा होगी जो हमारे संविधान का क्या करेगी, निर्माण करेगी। मुस्लिम लीग ने कहा कि हम इस संविधान सभा को मंजूर नहीं करेंगे, हमारा तो एक पृथक क्या होगा, राष्ट्र होगा, वहां की एक अलग संविधान सभा होगी जिसके द्वारा हमारे संविधान का क्या किया जाएगा, निर्माण किया जाएगा। दोस्तों इतिहास में पढ़ते ही हो कि मुस्लिम लीग ने अपनी मांग को मनवाने के लिए जगह-जगह सांप्रदायिक दंगे करवाने शुरू कर दिए। अंततोगत्वा ब्रिटिश शासन बेचारा क्या करता, 3 जून 1947 को पृथक पाकिस्तान की घोषणा करनी पड़ी और माउंटबेटन प्लान के अंतर्गत चूंकि मुस्लिम लीग ने बाकायदा भारत का विभाजन हो गया, ऐसी स्थिति में माउंटबेटन प्लान के अंतर्गत या आपसे कई बार अगर पूछ लिया जाए कि 15 अगस्त 1947 को जब भारत का विभाजन हो गया, इस दिन संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहां पर जो हमें आंसर देना है वो है 318। कई किताबों में आप पढ़ लेते हो 324, लेकिन ध्यान रहे प्रश्न मेरा यह है कि 15 अगस्त 1947, या इसे हम कह सकते हैं कि जब माउंटबेटन प्लान आया, भारत का विभाजन हुआ, उस समय सदस्यों की संख्या तो कितनी है 318। तो फिर आपके मन में आ रहा होगा कि 324 क्या है? तो जैसे ही भारत स्वतंत्रता अधिनियम पारित हुआ तो उसमें यह कहा गया कि जो भारत की संविधान सभा है वो भारत के लिए कार्य करेगी और पाकिस्तान अलग अपना वो करेगा। बंगाल और पंजाब के सदस्यों को फिर से क्या होगा, चुनाव होगा। ऐसी स्थिति में सीटों की संख्या घटी और घटकर कितनी होगी, 318। इसके पश्चात बंगाल से 2 सदस्य बढ़े, पंजाब से 4 सदस्य बढ़े और हम कह सकते हैं कि 27 जनवरी 1948 को जैसे 6 सदस्य बढ़े तब संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी हुई, 324। तो दो प्रश्नों पर गौर कीजिए। आपसे अगर एग्जामिनर प्रश्न रख रहा है कि 15 अगस्त 1947 को या भारत के स्वतंत्रता के समय, या प्रश्न की भाषा बदल दिया जाए कि माउंटबेटन प्लान के अंतर्गत संविधान सभा में सदस्यों की कुल कितनी संख्या निर्धारित की गई थी, तो वहां पर हमारा आंसर क्या होगा, 318, 318। लेकिन जैसे ही मैंने आपसे कहा कि सदस्यों की संख्या तो घटती बढ़ती रही, बंगाल से 2 सदस्य बढ़े, 4 सदस्य और बढ़े पंजाब से, जब 6 सदस्य बढ़ गए तो फिर ऐसी स्थिति में सदस्यों की संविधान सभा में कुल संख्या कितनी होगी, 324। लेकिन, लेकिन हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दो संख्या आपको विशेष रूप से ज्ञात होनी चाहिए। क्या? पहला, टोटल सदस्यों की संख्या कितनी थी, तो अभी हमने पीछे पढ़ा 389। दूसरा जो महत्वपूर्ण तथ्य हमें ज्ञात होना चाहिए कि 26 नवंबर 1949 को जब संविधान सभा के द्वारा भारत के संविधान का निर्माण किया गया, उस दिन संविधान सभा के कुल कितने सदस्यों ने भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर किए, तो वो सदस्यों की संख्या कितनी हो जाएगी, 284 या दो सौ चौरासी।
केवल दो संख्या जो विशेष रूप से हमें ज्ञात होनी चाहिए। शुरुआती दौर में कुल कितनी थी? 389। जब हस्ताक्षर की बारी आई उस समय सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो दो सौ चौरासी। यह अलग बात है कि भारत विभाजन के समय 318 थी, फिर छह सदस्य बढ़े तो 324 हो गई। लेकिन जब भारत के संविधान का संविधान सभा ने निर्माण किया, उस दिन भारतीय संविधान पर संविधान सभा के कुल कितने सदस्यों ने हस्ताक्षर किए, तो हस्ताक्षर करने वाले सदस्यों की संख्या कितनी मानी जाती है? 284 या दो सौ चौरासी मानी जाती है। अब दोस्तों एक तिथि आई है हमारे समक्ष 26 नवंबर 1949। इस तिथि का भारतीय संविधान में बहुत ज्यादा महत्व है। जैसे जैसे हम पढ़ते चलेंगे वैसे वैसे इसके महत्व को देखते चलेंगे, लेकिन फिलहाल अभी के लिए इस तिथि के दो महत्व हैं। क्या? पहला, अक्सर आपसे एक सवाल पूछा जाता है कि भारत के संविधान का निर्माण कब हुआ, और हम जल्दबाजी में कई बार 26 जनवरी 1950 आंसर दे देते हैं। हमें ध्यान रखना है कि भारतीय संविधान का निर्माण 26 जनवरी 1950 को नहीं हुआ। अभी आगे हम देखेंगे कि उस दिन तो भारत का संविधान लागू हुआ था। भारत के संविधान का निर्माण संविधान सभा ने कौन सी तिथि को कर लिया था? तो 26 नवंबर 1949 को ही कर लिया था। दूसरा महत्व इस तिथि का, भारतीय संविधान पर प्रारंभिक हस्ताक्षर या दो सौ चौरासी सदस्यों ने हस्ताक्षर कौन सी तिथि को किए थे? तो ऐसी स्थिति में फिर से हमारा आंसर क्या होगा? 26 नवंबर 1949। तो दो महत्व निकले, एक तो इस दिन संविधान बनकर तैयार हुआ, किसने बनाया? संविधान सभा ने बनाया। दूसरा जो महत्व है कि टोटल कितने सदस्यों ने संविधान सभा के प्रारंभिक रूप से भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर किए, तो वो सदस्यों की संख्या कितनी हो जाएगी? दो सौ चौरासी। तो यहीं पर ये जो बातें हमने कैबिनेट मिशन की संविधान सभा को लेकर पढ़ी है, इसे अगर हम एक प्रश्न के रूप में समझें ताकि हमें ये पता लगे कि इस बात को हम कितना समझ पाए हैं, नहीं समझ पाए हैं। तो मान लीजिए दोस्तों आपसे एक प्रश्न रखा जाए, संविधान सभा का संविधान सभा का गठन किया गया, किसके द्वारा गठन किया गया? कुछ विकल्प रखे जाएं। विकल्प ए, विकल्प ए भारतीय जनता द्वारा, भारतीय जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से डायरेक्टली, विकल्प बी निर्वाचित सदस्यों के द्वारा बाय द इलेक्टेड मेंबर, विकल्प सी मनोनीत सदस्यों के द्वारा बाय द नॉमिनेटेड मेंबर, विकल्प डी निर्वाचित तथा निर्वाचित तथा मनोनीत दोनों के द्वारा। अब ये जो प्रश्न हम बोर्ड पर देख रहे हैं, ये प्रश्न आपको ये समझने में मदद करेगा कि आपने संविधान सभा के चुनाव को कितना समझा है। सिंपल से एक प्रश्न रखा गया है कि संविधान सभा का गठन भारत में किया गया। पहला विकल्प है भारतीय जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से, दूसरा विकल्प है प्रांतीय विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, तीसरा विकल्प है मनोनीत सदस्यों के द्वारा, चौथा है निर्वाचित तथा मनोनीत दोनों के द्वारा। अब आप में से जिसका आंसर पहला है कि भारतीय जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से, इसका मतलब हुआ कि वो तो संविधान सभा को कुछ समझ ही नहीं पाया है। क्यों? क्योंकि हमने पीछे पढ़ा है कि हमारी मांग थी प्रत्यक्ष की, लेकिन क्या कैबिनेट मिशन के द्वारा इस बात को मंजूरी दी गई कि भारतीय जनता वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष रूप से करेगी? नहीं। तो पहला आंसर तो क्या है? गलत। जिनका आंसर है बी, निर्वाचित सदस्यों के द्वारा, इसका मतलब है कि उन्होंने भी ढंग से नहीं सुना। क्या प्रांतीय विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य ही संविधान सभा में भागीदार थे और कोई था? तो हमें ज्ञात है कि 296 सदस्यों का ही तो क्या हुआ था चुनाव। 93 सदस्य जो देसी रियासतों से संबंधित थे उनका तो संविधान सभा में क्या हुआ था? मनोनयन। तो केवल निर्वाचित वाला विकल्प भी गलत है। जिनका आंसर सी है मनोनीत, ये भी गलत है, क्योंकि 93 सदस्य क्या होने थे? मनोनीत, बाकी का तो क्या होना था? चुनाव। तो इस प्रश्न में एग्जैक्टली जो आंसर निकलेगा वो क्या निकलेगा? डी, संविधान सभा का गठन भारत में निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्यों के द्वारा किया गया।
प्रांतों से निर्वाचित थे, देसी रियासतों के प्रतिनिधि क्या थे? मनोनीत थे। तो हमें इस तरीके से प्रश्न को समझकर बिना जल्दबाजी किए हुए आंसर देना है, क्योंकि चीजें आपने सारी पढ़ी है, लेकिन कई बार जल्दबाजी में हम केवल निर्वाचित या केवल मनोनीत या जनता द्वारा प्रत्यक्ष इस तरीके से आंसर देते हैं। तो इसका सार ये निकला कि भारत में जिस संविधान का निर्माण संविधान सभा के द्वारा किया गया, वो जो संविधान सभा है वो आंशिक रूप से निर्वाचित निकाय थी और आंशिक रूप से कैसा निकाय मानी जाती है तो मनोनीत निकाय मानी जाती है। तो निर्वाचित भी थी और आंशिक रूप से कैसी थी? मनोनीत भी थी। अब जब संविधान सभा का गठन हो गया तो कहा गया कि इसकी कार्यप्रणाली की क्या की जाए, शुरुआत की जाए। एक नजर डालते हैं कि संविधान सभा ने अपनी कार्यप्रणाली का संपादन कैसे किया। तो यहीं पर अगला पॉइंट हम ले लेते हैं, संविधान सभा की कार्यप्रणाली, वर्किंग प्रोसेस। अब पहली बात, कैसे कार्यप्रणाली की, कैसे कार्रवाई का आयोजन किया, तो इस चीज को लेकर भी आपके मन में काफी कंफ्यूजन रहता है कि संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए, कितनी बैठकें हुई। तो दोस्तों, चूँकि आप आरएसपी का एग्जाम दे रहे हो तो ऐसी स्थिति में जरूरी है कि आप तक सही जानकारी हो। आपको बता दूँ कि अलग-अलग किताबों में आप अलग-अलग बैठकों को लेते हो, कई जगह 165 बैठक देखते हो, कई जगह 166 देखते हो, कई जगह 163 देखते हो, कई जगह 164 देखते हो, कई जगह 167 आपको दिखाई देता है। तो आपको जो आंसर देना है वो हमेशा 167 का देना है। इसका मतलब हुआ कि संविधान सभा ने अपनी समस्त जो कार्रवाई है वो 12 अधिवेशन या 12 सेशन जिसे आप सत्र कहते हो, और उस 12 अधिवेशन में कुल 167 बैठकें की थी। जब आपका आंसर 165 बैठकों का होता है तो इसका मतलब है कि आप केवल और केवल 26 नवंबर 1949 तक ही बात कर रहे हो, 24 जनवरी 1950 को आप नहीं जोड़ रहे हो। तो जब भी आपसे रखा जाए कि संविधान सभा ने अपनी कार्यप्रणाली का संपादन कितने सेशन में कंप्लीट किया, तो आंसर होगा 12। कुल बैठकें कितने की? 167। यहीं पर कहा जाए तो हम कह सकते हैं कि संविधान सभा ने अपनी समस्त समस्त कार्यप्रणाली का संपादन बारह अधिवेशन या बारह सत्र, बारह अधिवेशन तथा 167 बैठकों के माध्यम से, बैठकों के माध्यम से संपन्न किया। तो सत्र कहा जाए तो बारह, बैठकें कहा जाए 167। अब चूंकि हमने बात की 167 की, बारह सत्र की, तो मैं चाहूंगा कि आपको बारह के बारह सत्र की भी जानकारी हो और यह भी जानकारी हो कि कौन से सत्र में कितनी बैठकें हुई है। बाकायदा अगर स्टैंडर्ड का प्रश्न है तो आपसे किसी भी सत्र की अवधि को पूछा जा सकता है, किसी भी सत्र के अंतर्गत कुल कितनी बैठकें हुई उस संख्या को भी पूछा जा सकता है, और टोटल बैठकें जैसा कि मैंने आपसे कहा कि वो कितनी थी 167। तो मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन-कौन से बारह सत्र हुए हैं और किस सत्र में कितनी बैठकें हुई है और कैसे कुल बैठकों का योग 167 हुआ है। तो अगर इसे हम एक पीपीटी के माध्यम से समझे, आपके समक्ष एक चार्ट है, एक बैठक है। पहला, पहला सत्र जो चला वो 9 दिसंबर 1946 से लेकर 23 दिसंबर 1946 तक, ये संविधान सभा का फर्स्ट सेशन या पहला सत्र था। और इस पहले सत्र में टोटल अगर कहा जाए बैठकों की संख्या कितनी थी, तो हम देख रहे हैं कि बैठकों की संख्या कितनी थी, 11। आपसे कथन कारण का प्रश्न रखा जाए कि संविधान सभा के पहले सत्र में कुल 5 बैठकों का आयोजन किया गया, कथन क्या हो जाएगा, असत्य, क्योंकि हम देख रहे हैं बैठकें कितनी है तो 11। आपसे कहा जाए कि पहला सत्र 9 दिसंबर 1946 से लेकर 15 अगस्त 1947 तक चला, फिर से कथन गलत हो जाएगा। क्यों? 9 दिसंबर 1946 से लेकर 23 दिसंबर 1946 तक संविधान सभा का पहला सत्र चल रहा है। तो सत्र यहां से यहां तक, इसके अंतर्गत कुल बैठकों की संख्या कितनी है, तो आंसर क्या होगा, 11। दूसरे की बात करें, 20 जनवरी 1947 से लेकर 25 जनवरी 1947 तक चला और इसके अंतर्गत संविधान सभा में अर्थात दूसरे सत्र में कुल बैठकें कितनी आयोजित की गई, तो 5 बैठकें आयोजित हुई है। इसी क्रम में आगे बढ़े, तीसरे सत्र की बात करें, 28 अप्रैल 1947 से लेकर 2 मई 1947 तक तीसरा सेशन चला और इस तीसरे सेशन में कुल जो बैठकें आयोजित की गई वो कितनी थी, 5 थी।
चौथे सत्र की बात करें, 14 जुलाई 1947 से लेकर 31 जुलाई 1947 तक चला और इसके अंतर्गत कुल बैठकें कहा जाए तो कुल कितनी हुई है तो 14 हुई है। पांचवें सत्र की बात करें, 14 अगस्त 1947 से लेकर 23 अगस्त 1947 तक और इसके अंतर्गत कुल कितनी बैठकें आयोजित की गई हैं तो 11 बैठकें आयोजित हुई है। छठे सत्र की बात करें, 27 जनवरी 1948 केवल एक दिन चला है और एक ही दिन में कितनी बैठक हुई है तो एक बैठक हुई है। तो अभी तक अगर हम इस सत्र से प्रश्न निकालें, आपसे कहा जाए कि सर्वाधिक बैठकें कौन से सत्र में हुई है, चार विकल्प हो तो आंसर क्या हो जाएगा, चौथा सत्र कितनी बैठकें हुई है, 14। छठे में हम देख रहे हैं कि मात्र केवल कितनी बैठक हुई है तो एक बैठक हुई है। इसी क्रम में सातवें सेशन की बात करें, 4 नवंबर 1948 से लेकर 8 जनवरी 1949 तक हुआ और इसमें हम देख रहे हैं कि कुल 36 बैठकों का क्या किया गया है, आयोजन किया गया है। आठवें सत्र की बात करें, 16 मई 1949 से लेकर 16 जून 1949 तक चला है और इसमें कुल 23 बैठकें संविधान सभा की आयोजित की गई। नौवें सत्र की बात करें, 30 जुलाई 1949 से लेकर 18 सितंबर 1949 तक चला और इसमें कुल 38, 38 बैठकों का आयोजन किया गया। दसवें सत्र की बात करें, 6 अक्टूबर 1949 से लेकर 17 अक्टूबर 1949 तक चला और इसमें कुल 10 बैठकें संविधान सभा की आयोजित की गई। अगली बात करें ग्यारहवें सत्र की, 14 नवंबर 1949 से लेकर 26 नवंबर 1949 तक चला और इसमें कुल 12 बैठकें क्या की गई, आयोजित की गई। अंतिम बारहवें सत्र की बात करें, ये कब होगा, 24 जनवरी 1950 को और इस दिन एक ही दिन बैठक हुई। और इस तरीके से हम देख रहे हैं कि संविधान सभा में जो कुल बैठकें हुई वो कितनी हुई, 167। तो संविधान सभा ने अपनी समस्त कार्यप्रणाली का जो संपादन किया वो कितने अधिवेशन या सेशन के माध्यम से किया, 12 सत्र के माध्यम से। उस 12 सत्र में सर्वाधिक बैठ, सर्वाधिक कहा जाए या टोटल बैठक कहा जाए तो कितना हो जाएगा, 167। अब इसमें एक प्रश्न जो और अच्छा निकलता है आपसे पूछा जा सकता है कि संविधान सभा के कौन से सत्र में सर्वाधिक बैठक हुई, तो टोटल जब हम देखें तो वो सत्र निकल रहा है नौवां।
आपसे कथन कारण का प्रश्न रखा जाए कि संविधान सभा के दूसरे सत्र में सर्वाधिक बैठक हुई, ऐसी स्थिति में कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि जिस सत्र में सर्वाधिक बैठक हो रही है वो सत्र कौन सा है? नौवां। इसके अंतर्गत हम देख रहे हैं कि कुल 38 बैठकों का क्या किया गया है, आयोजन किया गया है। तो संविधान सभा की अगर हम कार्यप्रणाली की बात करते हैं तो टोटल सेशन या अधिवेशन कितने हुए? 12। उस 12 अधिवेशन में कुल कितनी बैठकें हुई हैं, तो वहां पर हमें आंसर देना 167। अब इसमें से जो शुरुआती दौर की बैठकें हैं वो हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि वहां से फिर एग्जाम्स में क्वेश्चन निकलने की संभावना रहती है। तो यहीं पर अगर हम संविधान सभा की प्रथम बैठक की बात करें, प्रथम बैठक 167 बैठकों में पहली बैठक कब हुई या पहले सत्र की शुरुआत कब हुई, तो आप सभी को ज्ञात है दोस्तों कि ये हुआ 9 दिसंबर 1946 को। अब इस पहली बैठक में क्या-क्या किया गया, तो कुछ हम महत्वपूर्ण कार्य देख लेते हैं। पहली बैठक में संविधान सभा में अस्थायी सभापति का निर्वाचन किया गया। कैसे बनाया जाए अस्थायी सभापति? तो इस संदर्भ में हमने फ्रांस के संविधान का अनुसरण किया। क्या फ्रांस के संविधान में क्या प्रचलन है? तो वहां पर यह प्रचलन है कि जो संविधान सभा का सबसे सीनियर व्यक्ति है वो या उसे अस्थायी सभापति के रूप में निर्वाचित किया जाता है। भारत में भी हमने फ्रांस के संविधान का अनुसरण करते हुए संविधान सभा के जो सबसे सीनियर मेंबर थे, जिनका नाम था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, उन्हें हमने संविधान सभा का अस्थायी सभापति निर्वाचित किया। कौन सी बैठक में? पहली बैठक में। तो पहला काम तो हम कह सकते हैं कि कौन से देश का अनुसरण किया? फ्रांस। क्या अनुसरण किया? सबसे वरिष्ठ सदस्य कौन? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा को क्या किया? अस्थायी सभापति निर्वाचित किया गया। पहले हम सारे तथ्यों को समझते हैं। फ्रांस का अनुसरण करते हुए संविधान सभा के जो सबसे सीनियर मेंबर थे, वरिष्ठ सदस्य थे, जिनका नाम था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, उन्हें संविधान सभा का अस्थायी सभापति निर्वाचित किया गया। अब दोस्तों ये सबसे सीनियर थे, काफी वयोवृद्ध थे, तो इन्होंने अपने स्वास्थ्य का हवाला देते हुए कहा कि मुझे एक और सहायक की क्या है, आवश्यकता है। ऐसी स्थिति में पहली बैठक में ही एक और व्यक्ति जिनका नाम है फ्रैंक एंथोनी, जो कि एंग्लो इंडियन या आंग्ल भारतीय वर्ग का प्रतिनिधित्व करते थे, इन्हें संविधान सभा में इनके द्वारा उपसभापति मनोनीत किया गया। दो व्यक्तियों के नाम पर विचार कीजिए। अस्थायी सभापति कौन निर्वाचित हुआ? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। पहली बैठक में सच्चिदानंद सिन्हा ने किसे संविधान सभा का उपसभापति मनोनीत किया? ऐसी स्थिति में आपका नाम क्या होना चाहिए? फ्रैंक एंथोनी। अब इस पहली बैठक में थोड़ा सा हम सदस्यों की संख्या उस पर बात कर लेते हैं। तो आप सभी को ज्ञात है कि संविधान सभा में तो कुल 389 मेंबर थे, लेकिन चूंकि मुस्लिम लीग संविधान सभा का बहिष्कार कर रही थी, देसी रियासतें भी अब इस बात का निर्णय नहीं ले पा रही थी कि वो संविधान सभा में भागीदारी करें कि नहीं करें। इसीलिए जब भी आपसे कहा जाए कि संविधान सभा की पहली बैठक में कुल कितने सदस्य उपस्थित थे, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, वहां पर जो आंसर होगा वो मात्र कितना होगा? 207 सदस्य। पहली बैठक में कुल सदस्य जो उपस्थित थे उनकी संख्या केवल और केवल कितनी मानी जाती है? 207। कई किताबों में आप 211 पढ़ते हो। ध्यान रहे, संविधान सभा के पहले सत्र में 211 सदस्य उपस्थित थे। पहले सत्र का मतलब 9 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर तक पहला सत्र चला है। उस पूरे पहले सत्र में सदस्यों की संख्या 211 थी। लेकिन मेरा प्रश्न है कि पहली बैठक में, तो पहली बैठक में जब सदस्यों की संख्या कहा जाएगा तो वहां पर सदस्यों की संख्या होगी 207। पहले सत्र की बात की जाए, पहला सत्र तो 9 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर चल, चल रहा है, तो वहां पर सदस्यों की संख्या कितनी होगी? 211। तो पहली बैठक में 207 सदस्य थे और इसका कारण यह था कि मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का बहिष्कार कर रखा था। देसी रियासतों ने संविधान सभा में पहली बैठक में भागीदारी नहीं की। बात चलिए मुस्लिम लीग की, तो यहीं पर एक तथ्य को मैं वापस आपके समक्ष रखना चाहूंगा। आप बहुत सारी किताबों में पढ़ते हो कि मोहम्मद अली जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। लेकिन ध्यान है दोस्तों, ये गलत फैक्ट है, ये गलत फैक्ट है। क्यों? Mohammad Ali Jinnah All India Muslim League से पंजाब से बकायदा संविधान सभा के सदस्य थे। ये अलग बात है कि उन्होंने मुस्लिम लीग के कारण संविधान सभा के बहिष्कार का निर्णय ले रखा था। तो मान लीजिए अगर आपसे एग्जामिनर प्रश्न पूछता है कि मोहम्मद अली जिन्ना संविधान सभा के सदस्य नहीं थे, तो ऐसी स्थिति में यह गलत होगा। बिल्कुल मोहम्मद अली जिन्ना संविधान सभा के सदस्य थे। कहां से थे तो मैंने आपको बता दिया, पंजाब से थे। यह अलग बात है कि उन्होंने बहिष्कार का क्या कर रखा था, निर्णय ले रखा था।
इसी तरीके से महात्मा गांधी हो गए, तेज बहादुर सप्रू हो गए, जयप्रकाश नारायण हो गए, इन्होंने तो संविधान सभा का चुनाव ही नहीं लड़ा था। गांधी जी, तेज बहादुर सप्रू, जयप्रकाश नारायण, ये वो शख्सियत है जिन्होंने संविधान सभा का चुनाव लड़ा ही नहीं। तो जिन्ना की जब बात की जाए तो पंजाब से बाकायदा वो सदस्य थे, लेकिन चूंकि मुस्लिम लीग ने बहिष्कार का निर्णय ले रखा था इसलिए उनके द्वारा संविधान सभा में भागीदारी नहीं की गई। तो इस चीज को भी हमें क्या करना है, ध्यान रखना है। पहली बैठक में सदस्यों की संख्या कितनी, 207। पहले सत्र में सदस्यों की संख्या कितनी, 211। क्या किया गया, महिलाओं की भूमिका, राजस्थान की भूमिका अगर यहीं पर हम देख लें तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इस पहली बैठक में एक सदस्य जो कि बंगाल से थे, जिनका नाम था प्रसन्न देव रैकुट, इनका निधन हो गया था। तो पहली बैठक में बाकायदा संविधान सभा के सदस्यों ने शोक संवेदना क्या की, व्यक्त की। किसको लेकर, प्रसन्न देव रैकुट को लेकर। यहीं पर सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए, बाकायदा शुभकामनाएं संदेश भी पढ़े गए। पहली बैठक में राजस्थान से अगर प्रतिनिधित्व की बात करें या आपसे एक प्रश्न रखा जाए कि क्या राजस्थान से संविधान सभा में पहली बैठक में कोई सदस्य उपस्थित हुआ, तो बिल्कुल अजमेर मेरवाड़ा, याद कीजिए अभी हमने पीछे पढ़ा है कि जो चीफ कमिश्नरी क्षेत्र था और यहां के एक शख्सियत थे जिनका नाम था मुकुट बिहारी, मुकुट बिहारी लाल भार्गव। ये पहली बैठक में राजस्थान की तरफ से संविधान सभा में थे। तो चूंकि आप आरएस का एग्जाम दे रहे हो तो आपसे बाकायदा पूछा जाए कि राजस्थान से पहली बैठक में तो हमें किसका आंसर लेना है, मुकुट बिहारी लाल भार्गव का। अभी हम सारे के सारे सदस्य देखेंगे जो संविधान सभा में राजस्थान से थे, लेकिन बात चल रही जब पहली बैठक की, तो पहली बैठक में अगर चार व्यक्तियों के नाम दिए जाएं तो हमें मुकुट बिहारी लाल भार्गव के नाम का क्या करना है, प्रयोग करना है। दूसरी बात, महिलाओं की बात कर लें। ऐसे तो संविधान सभा में जब आपसे कहा जाता है कि कुल महिलाओं की संख्या, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, संविधान सभा में जब कुल महिलाओं कहा जाए तब तो हमें आंसर क्या देना है, 15। टोटल महिलाओं की संख्या संविधान सभा में 15 मानी जाती है। लेकिन अगर कहा जाए कि पहली बैठक में प्रथम बैठक में संविधान सभा की कुल कितनी महिलाओं के द्वारा भागीदारी की गई, तो वहां पर हमें आंसर क्या देना है, दस। दो अलग-अलग सवाल हैं। अगर एग्जामिनर आपसे प्रश्न रख रहा है कि कुल महिलाओं की संख्या, तब तो हमारा आंसर क्या होगा, पंद्रह महिलाएं। लेकिन अगर एग्जामिनर का प्रश्न है कि पहली बैठक में कुल कितनी महिलाओं के द्वारा भागीदारी की गई, तब ऐसी स्थिति में हमारा आंसर क्या होगा, दस। तो यहीं पर मान लीजिए आपसे एग्जामिनर इस तरीके का भी प्रश्न पूछ सकता है कि निम्न में से कौन सी महिला संविधान सभा में शामिल नहीं थी, तो नहीं के आंसर के लिए फिर हमें पंद्रह की पंद्रह महिलाओं की क्या होनी चाहिए, जानकारी होनी चाहिए। तो ऐसी स्थिति में अगर एक नजर डालें संविधान सभा की कुल पंद्रह महिलाओं के नाम पर, हालांकि पहली बैठक की जब बात चले तो वहां पर कुल महिलाओं की संख्या कितनी थी, दस, लेकिन टोटल ओवरऑल महिलाओं की संख्या कितनी थी, पंद्रह। तो अगर हम पंद्रह की पंद्रह महिलाओं पर अगर हम भागीदारी करें या एक नजर डालें, ये पंद्रह की पंद्रह महिलाओं का नामकरण है। पहला अम्मू स्वामीनाथन, ये पहली बैठक में उपस्थित थी और इनका निर्वाचन क्षेत्र कहा जाए तो कहां से थी, मद्रास से। दूसरा दाक्षायणी वेलायुधन, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, अर्थात पहली बैठक में उपस्थित थी, कहां से थी, मद्रास या सामान्य से। इनके बारे में एक और हम फैक्ट का प्रयोग कर सकते हैं कि ये संविधान सभा में अगर कहा जाए कि दलित प्रतिनिधित्व करने वाली महिला, तो वो कौन हो जाएंगी, वेलायुधन। अगला जी दुर्गा बाई, ये भी पहली बैठक में थी, कहां से थी, मद्रास से थी। नेक्स्ट हंसा मेहता, ये भी पहली बैठक में उपस्थित थी, कहां से थी, तो बंबई से थी। मालती चौधरी, ये भी पहली बैठक में उपस्थित थी, कहां से थी, तो उड़ीसा से थी। सुचेता कृपलानी, ये भी पहली बैठक में उपस्थित थी, संयुक्त प्रांत अर्थात उत्तर प्रदेश से थी। पूर्णिमा बनर्जी, ये भी पहली बैठक में उपस्थित थी, कहां से थी, तो संयुक्त प्रांत जिसे आप वर्तमान में उत्तर प्रदेश कहते हो वहां से थी। कमला चौधरी, ये भी पहली बैठक में उपस्थित थी, कहां से, तो संयुक्त प्रांत अर्थात यूपी से थी। विजयलक्ष्मी पंडित, ये पहली बैठक में उपस्थित नहीं थी। जैसा कि मैंने आपसे दो तथ्य रखे हैं, टोटल महिलाएं पंद्रह, पहली बैठक में भागीदारी की बात की जाए तो वो केवल और केवल कितनी मानी जाती है, दस। विजयलक्ष्मी पंडित पहली बैठक में उपस्थित नहीं थी, कहां से प्रतिनिधित्व था, तो संयुक्त प्रांत से। बेगम एजाज रसूल, इनके बारे में हम कह सकते हैं कि ये एकमात्र महिला थी जो कि संविधान सभा में मुस्लिम लीग का क्या कर रही थी, प्रतिनिधित्व कर रही थी। ये भी कहां से थी, तो संयुक्त प्रांत से। राजकुमारी अमृत कौर, कहां से? मध्य प्रांत एवं बरार से इनका प्रतिनिधित्व हुआ था। अगला, सरोजनी नायडू पहली बैठक में उपस्थित थी। कहां से थी सरोजनी नायडू? तो बिहार से निर्वाचन क्षेत्र था। लीला रे पहली बैठक में उपस्थित थी, कहां से थी? तो पश्चिम बंगाल से। रेणुका रे पहली बैठक में उपस्थित नहीं थी, कहां से इनका प्रतिनिधित्व था? पश्चिम बंगाल से। और एनी मस्करीनी ये भी पहली बैठक में नहीं थी, त्रावणकोर एवं कोची संघ से थी। इनके बारे में एक तथ्य जो हमें ज्ञात रखना है, अगर आपसे प्रश्न रखा जाए कि संविधान सभा में देसी रियासतों प्रिंसली स्टेट्स का प्रतिनिधित्व करने वाली महिला, तो वो उसका नाम क्या हो जाएगा? एनी मस्करीनी। तो ये जो पूरा चार्ट है, इससे क्या बात निकलती है कि संविधान सभा में कुल महिलाओं की संख्या तो कितनी मानी जाती है? पंद्रह। लेकिन जो पहली बैठक हुई थी उसमें संविधान सभा की मात्र दस महिलाओं के द्वारा भागीदारी की गई थी। हमने पंद्रह के पंद्रह महिलाओं के नाम देखे हैं। इन महिलाओं में भी दो तीन फैक्ट जो आपको ज्ञात होने चाहिए। एक, जैसा कि मैंने कहा कि देसी रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाली महिला एनी मस्करीनी होगी। मुस्लिम लीग का प्रतिनिधित्व करने वाली महिला बेगम एजाज रसूल हो गई। दलित प्रतिनिधित्व कहा जाए तो वेलायुधन हो गई। साथ के साथ आपको इनके निर्वाचन क्षेत्र भी ज्ञात होने चाहिए कि कौन कहां से संविधान सभा में किस महिला का कहां से प्रतिनिधित्व हुआ है। आपसे बाकायदा एक तरफ चार महिलाएं, दूसरी तरफ उनके निर्वाचन क्षेत्र देकर एग्जामिनर आपसे कह सकता है कि इन्हें बाकायदा क्या कीजिए, सुमिलित कीजिए। तो टोटल महिलाएं थी पंद्रह, लेकिन पहली बैठक में उपस्थित महिलाओं की संख्या की बात की जाए तो वो केवल और केवल कितनी मानी जाती है? दस। पहली बैठक में अगर बात करूं तो मद्रास प्रांत में जहां से कुल 49 सदस्यों की बात थी, वहां से सर्वाधिक सदस्यों ने भाग लिए। 43 सदस्य सर्वाधिक कहा जाए तो मद्रास से ही पहली बैठक में भागीदारी की गई थी। तो ये सारी बैठकें कहां पर मानी जाती है? पहली बैठक की। अब दोस्तों यहीं पर अगर हम थोड़ा सा राजस्थान को जोड़ लें, कई बार सवाल पूछा जाता है, चूंकि आप आरएस का एग्जाम दे रहे हो, कि राजस्थान से संविधान सभा में प्रतिनिधित्व, तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि पहला जिस व्यक्ति का आपको नाम याद रखना है पहली बैठक में, वो तो हो गया मुकुट बिहारी लाल भार्गव, जो कि अजमेर मेरवाड़ा का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। राजस्थान में अगर बात करें तो यहाँ पर चूंकि विलय की प्रक्रिया, रियासतों के एकीकरण की प्रक्रिया चल रही थी, तो सदस्यों की संख्या में बदलाव होता रहा। लेकिन अगर आपसे एक साथ एक प्रश्न रखा जाए कि राजस्थान से संविधान सभा में कुल सदस्य, राजस्थान से संविधान सभा में अगर कुल सदस्य पूछे जाए, कुल सदस्यों की बात की जाए, तो वहां पर जो हमें टोटल सदस्यों की संख्या बतानी है वो कितनी हो जाएगी? बारह। ध्यान दें, ये पहली बैठक में नहीं थे, लेकिन टोटल अगर मेंबर की बात की जाए कि राजस्थान में संविधान सभा में टोटल कितने, तो बारह। हम यहीं पर एक नजर डाल लेते हैं बारह के बारह सदस्यों पर, ताकि आपको ज्ञात रहे कि राजस्थान का संविधान सभा में किन-किन सदस्यों ने प्रतिनिधित्व किया और कहां का उन्होंने प्रतिनिधित्व किया। तो यहीं पर अगर हम एक नजर डालें संविधान सभा में राजस्थान के प्रतिनिधियों को, वीटी कृष्णामाचारी जो कि कहां से? जयपुर रियासत से। हीरालाल शास्त्री, इनका भी प्रतिनिधित्व संविधान सभा में कहां से? जयपुर रियासत से। श्री रामचंद्र उपाध्याय कहां से? अलवर रियासत से। श्री दलेल सिंह कहां से? कोटा रियासत से। श्री मुकुट बिहारी लाल भार्गव, अभी हमने पीछे बात की, अजमेर मेरवाड़ा। श्री जयनारायण व्यास कहां से? जोधपुर से। इसी तरीके से बलवंत सिंह मेहता कहां से? उदयपुर रियासत से। माणिक्यलाल वर्मा कहां से? उदयपुर रियासत से। श्री राज बहादुर भरतपुर रियासत से। जसवंत सिंह बीकानेर रियासत से। श्री सरदार सिंह खेतड़ी रियासत से। गोकुलनाथ असावा कहां से? तो भीलवाड़ा रियासत से। तो राजस्थान से टोटल सदस्यों की संख्या की बात की जाए तो वहां पर हम बारह सदस्यों की बात करेंगे। और पहली बैठक की बात की जाए जिसके द्वारा भागीदारी की गई तो वो हो जाएंगे अजमेर मेरवाड़ा से मुकुट बिहारी लाल भार्गव। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि पहली बैठक तो संविधान सभा की कब हो गई? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। अब दूसरी बैठक की बात की जाए तो अमूमन दोस्तों हम किताबों में पढ़ते हैं कि दूसरी बैठक हुई ग्यारह दिसंबर को, लेकिन जैसा मैंने आपसे कहा कि आप आरएस की तैयारी कर रहे हो, आपके पास सही रिसोर्स होने चाहिए। आपसे जब भी दूसरी बैठक की बात की जाए, सेकंड सीटिंग की बात की जाए, तो वहां पर आपको फिर दूसरी बैठक का जो प्रयोग करना है वो दस दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को करना है, ना कि ग्यारह दिसंबर को। दूसरी बैठक दस दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी। इस दिन क्या किया गया? इस दिन यह कहा गया कि कैसे संविधान सभा में स्थायी अध्यक्ष का चुनाव होगा, उसकी रीति का क्या किया जाए, निर्धारण किया जाए। और संविधान सभा की जो पहली महत्वपूर्ण समिति थी, जिसे आप नियम समिति की संज्ञा देते हो, उसके मनोनयन की क्या प्रक्रिया होगी, उसका भी निर्धारण कौन सी बैठक में किया गया था? दूसरी बैठक में। तो दो बातें हुई दूसरी बैठक, अर्थात दस, दस दिसंबर को एक स्थायी अध्यक्ष के चुनाव की, स्थायी अध्यक्ष के चुनाव की प्रक्रिया का निर्धारण किया गया। दूसरा, नियम समिति के मनोनयन। यहीं पर ध्यान दीजिए, पहली समिति अगर कहा जाए जिसका गठन किया गया वो समिति कौन सी मानी जाएगी? नियम समिति। नियम समिति के सदस्यों का कैसे मनोनयन होगा, क्या प्रक्रिया होगी, इसका भी निर्धारण कौन सी बैठक में किया गया? दूसरी बैठक में। और ये दूसरी बैठक कब हुई? तो 10 दिसंबर 1946 को हुई। इसका मतलब हुआ कि अब तक जो हम पढ़ते आ रहे हैं कि 11 दिसंबर को दूसरी बैठक है, वो 11 दिसंबर तीसरी बैठक के रूप में माना जाएगा, ना कि दूसरी बैठक के रूप में। यह अलग बात है कि दूसरी बैठक के काम इतने महत्वपूर्ण नहीं थे, लेकिन जब बैठकों की संख्या की बात की जाए तो वहां पर दूसरी बैठक हमेशा आप जिस तिथि का प्रयोग करोगे वो होगा 10 दिसंबर। 11 दिसंबर हमेशा कौन सी बैठक के रूप में आएगा? तीसरी बैठक के रूप में। तो यहीं पर अगर हम तीसरी बैठक की बात करें, तीसरी बैठक, अब यहां पर तीसरी बैठक में आप बकायदा जिस तिथि का प्रयोग करोगे वो है 11 दिसंबर 1946। पहली 9 दिसंबर, दूसरी 10 दिसंबर, तीसरी कहा जाए तो 11 दिसंबर। इस दिन क्या किया गया? तो अभी हमने दूसरी बैठक में देखा कि स्थायी अध्यक्ष निर्वाचन की प्रक्रिया का निर्धारण किया गया। यहां पर एक शख्स जिनका नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्हें संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष निर्विरोध रूप से निर्वाचित किया गया। अस्थायी सभापति तो कौन बने थे? सच्चिदानंद सिन्हा बने थे। स्थायी अध्यक्ष की बात की जाए, सभापति की बात की जाए, चेयरमैन की बात की जाए तो वो कौन हो जाएंगे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाएंगे। अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तीसरी बैठक में संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष बन गए। किनके रख, किसने रखा इनके नाम का प्रस्ताव? तो एक व्यक्ति जो इस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी थे और जिनका नाम था आचार्य कृपलानी। आचार्य कृपलानी के द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम का क्या रखा गया? प्रस्ताव रखा गया। इन्हें ही भारतीय संविधान का पहला वक्ता भी माना जाता है।
कई बार इस तरीके का सवाल पूछा जाता है, प्रथम वक्ता, तो प्रथम वक्ता जो संविधान सभा में थे वो कौन थे? आचार्य कृपलानी। कुछ किताबों में आप राधाकृष्णन का नाम पढ़ते हो जो कि गलत है। क्यों आचार्य कृपलानी को माना जाता है? तो अभी जो पहली बैठक हुई थी डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को, इन्होंने आसन ग्रहण करने के लिए क्या किया था? अनुरोध किया था। तो पहले शख्स जो बोले थे संविधान सभा में वो कौन थे? आचार्य कृपलानी। इनके द्वारा ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम का क्या रखा गया था? प्रस्ताव रखा गया था। और इनके नाम के अगर हम समर्थन की बात करें तो सरदार पटेल ने राजेंद्र प्रसाद के नाम का क्या किया था? समर्थन किया था। यहीं पर ध्यान है दोस्तों, दूसरी बैठक में ही महत्वपूर्ण समिति जो अभी हम बात कर रहे थे, नियम समिति का गठन किया गया। अब आपसे कहा जाए कि संविधान में पहली समिति कौन सी गठित हुई, चार समितियों के नाम दिए जाएं तो वहां पर आप कौन सी समिति का प्रयोग करोगे? नियम समिति। इस नियम समिति में एक अध्यक्ष तथा पंद्रह सदस्यों का प्रावधान किया गया था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में ही नियम समिति का गठन किया गया था। एकमात्र महिला जी दुर्गाबाई, जी दुर्गाबाई एकमात्र महिला थी जो कि नियम समिति में क्या थी? शामिल थी। अब चूंकि नियम समिति के अध्यक्ष स्वयं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, इसीलिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के लिए हम संविधान सभा के प्रथम प्रवक्ता शब्द का प्रयोग करते हैं। दो शब्द हैं, वक्ता कहा जाए तो आचार्य कृपलानी, वक्ता तो केवल स्वयं का मत रखता है, प्रवक्ता पूरे संविधान सभा की तरफ से जो वक्तव्य जारी करेगा वो कौन होंगे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इन्हें क्या माना गया है? प्रवक्ता माना गया है। तो दूसरी बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी अध्यक्ष बन गए। नाम का प्रस्ताव कृपलानी ने रखा, समर्थन पटेल ने किया। पहला वक्ता कहा जाए आचार्य कृपलानी, प्रवक्ता कहा जाए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन सी महत्वपूर्ण समिति गठित की गई? नियम समिति। अध्यक्ष कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। एकमात्र महिला जो नियम समिति में शामिल थी जी दुर्गाबाई। नियम समिति में कुल सदस्यों की बात की जाए एक अध्यक्ष और पंद्रह सदस्य। ये संविधान सभा की कौन सी बैठक थी? तो वहां पर दूसरी नहीं बल्कि कौन सी बैठक आएगी? तो तीसरी बैठक आएगी। अब इसी दूसरी बैठक में, चूंकि बैठकें तो लगातार चल रही थी, उधर सत्र आयोजित हो रहे थे। सत्र में अगर हम बात करें तो दूसरे सत्र में एक व्यक्ति जिनका नाम था एच सी मुखर्जी, जिनका दोस्तों पूरा नाम है हरेंद्र कुमार मुखर्जी। हरेंद्र कुमार मुखर्जी को संविधान सभा का उपाध्यक्ष निर्वाचित किया गया, एस सी मुखर्जी या हरेंद्र कुमार मुखर्जी को। और ये बात है 25 जनवरी 1947 की। लेकिन हरेंद्र कुमार मुखर्जी बेसिकली बंगाल से थे और भारत विभाजन के कारण जो इनका क्षेत्र था वो कहां पर चला गया था? बंगाल में चला गया था। ऐसी स्थिति में इनकी सीट क्या हो गई? खाली हो गई। उधर संविधान सभा के नियमों में था कि एक नहीं बल्कि पांच-पांच उपाध्यक्ष निर्वाचित किए जाने चाहिए, एक नहीं बल्कि पांच उपाध्यक्ष होने चाहिए। लेकिन बाद में इस नियम को बदलकर दो उपाध्यक्ष की बात की गई कि एक जो ब्रिटिश भारत का प्रतिनिधित्व करे, दूसरा वो जो देसी रियासतों या प्रिंसली स्टेट्स का प्रतिनिधित्व करे। तो ऐसी स्थिति में बाकायदा जुलाई 1947 से देसी रियासतों का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक और व्यक्ति जिनका नाम था वी टी कृष्णामाचारी, इन्हें भी संविधान सभा का क्या बनाया गया? तो उपाध्यक्ष बनाया गया। तो दो उपाध्यक्ष संविधान सभा में, एक एस सी मुखर्जी जो कि ब्रिटिश भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, दूसरा वी टी कृष्णामाचारी जो कि संविधान सभा में देसी रियासतों या प्रिंसली स्टेट्स का क्या कर रहे थे? प्रतिनिधित्व कर रहे थे। ध्यान रहे ये दो उपाध्यक्ष थे, जबकि पांच उपाध्यक्ष की बात की थी। खेर के कहने पर दो ही उपाध्यक्षों की बात की गई, एक ब्रिटिश भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले एस सी मुखर्जी, देसी रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले कौन हो जाएंगे? वी टी कृष्णामाचारी। इसी क्रम में नौ को बैठक हो गई, दस को बैठक हो गई, ग्यारह को बैठक हो गई, तीसरी बैठक। मैं आपको चौथी बैठक से अगर रूबरू कराऊं फिर आपको ताजुब होगा कि चौथी बैठक कब हुई। तो वहां पर जो तिथि आएगी वो है 12 दिसंबर 1946। अब आपके मन में आ रहा होगा कि ये तो हमने कभी सुना ही नहीं कि 12 दिसंबर को भी कोई कार्य हुआ था। बिल्कुल, चौथी बैठक जो संविधान सभा की वो 12 दिसंबर को है। क्या हुआ है, क्यों ये इतनी महत्वपूर्ण नहीं है? तो दोस्तों, इस दिन पहले ये प्रस्तावित था कि उद्देश्य प्रस्ताव, जिस पर आगे हम पर चर्चा करेंगे, जिसे आप 13 दिसंबर को देखते हो, उस उद्देश्य प्रस्ताव को पहले इसी चौथी बैठक में 12 दिसंबर को ही रखा जाना था। लेकिन फिर सदस्यों ने कहा कि इसे 12 को नहीं बल्कि अगले दिन रखा जाए, कौन सी तिथि को? 13 दिसंबर को। लेकिन पहले जो उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तावित था वो कौन सी बैठक में था? चौथी बैठक में 12 दिसंबर को। यह अलग बात है कि 12 दिसंबर को उद्देश्य प्रस्ताव रखा नहीं गया, लेकिन प्रस्तावित बकायदा कहां पर था? तो 12 दिसंबर को। तो मान लीजिए आपसे कहा जाए कि चौथी बैठक, तो वहां पर हमें कौन सी तिथि लेनी है? 12। इसी क्रम में अगली महत्वपूर्ण बैठक की बात करें, पांचवी और ये पांचवी बैठक हो जाएगी 13 दिसंबर 1946 को। अब चूंकि 10 की बैठक को और 12 की बैठक को थोड़ा कम महत्वपूर्ण माना जाता है, इसीलिए आप कई किताबों में पहली बैठक 9 पढ़ लेते हो, दूसरी 11 पढ़ लेते हो, तीसरी 13 पढ़ लेते हो। लेकिन जैसा कि मैंने आपसे कहा कि 9 को भी बैठक हुई, 10 को भी बैठक हुई, 11 को भी बैठक हुई, 12 को भी बैठक हुई, अगली बैठक जो है वो है 13 दिसंबर 1946 को। अब ये बैठक थोड़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। क्यों मानी जाती है? तो अभी हमने कहा कि उद्देश्य प्रस्ताव 12 दिसंबर को रखा जाना था, लेकिन सदस्यों ने कहा कि नहीं, इसे 13 को रखा जाए। तो इस दिन अर्थात जवाहरलाल नेहरू के द्वारा एक महत्वपूर्ण प्रस्ताव रखा गया और वो प्रस्ताव किस नाम से जाना जाता है? उद्देश्य प्रस्ताव या ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। इस उद्देश्य प्रस्ताव को जवाहरलाल नेहरू के द्वारा रखा गया, जिसमें भारत के भावी स्वरूप की परिकल्पना थी। कैसा होगा भारत, इसे किसमें बताया गया था? उद्देश्य प्रस्ताव में। इसके अंतर्गत कुल 8 उद्देश्य रखे गए। किसके अंतर्गत? उद्देश्य प्रस्ताव के अंतर्गत। एक व्यक्ति जिनका नाम था पुरुषोत्तम दास टंडन, जवाहरलाल नेहरू ने रखा और पुरुषोत्तम दास टंडन के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव का समर्थन किया गया। लेकिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हो गए, एम आर जयकर हो गए, उन्होंने उद्देश्य प्रस्ताव का विरोध किया। विरोध इसलिए किया दोस्तों कि उन्होंने कहा कि इसे तुरंत पारित नहीं किया जाना चाहिए। क्यों नहीं किया जाना चाहिए? मुस्लिम लीग अभी तक संविधान सभा में शामिल नहीं हुई थी, असमंजस में थी। अंबेडकर और जयकर दोनों को लग रहा था कि हो सकता है कि मुस्लिम लीग संविधान सभा में शामिल हो जाए, और बिना मुस्लिम लीग के संविधान सभा में शामिल हुए अगर उद्देश्य प्रस्ताव को पारित कर दिया गया तो उसके बाद तो उनकी कोई महत्ता रह ही नहीं जाएगी। इसीलिए तत्काल में उद्देश्य प्रस्ताव पारित नहीं हुआ, बल्कि आप पढ़ते हो कि 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा के द्वारा जब ये लग गया कि अब मुस्लिम लीग नहीं आएगी, तब कहीं जाकर 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव को क्या किया गया, पारित किया गया। एक व्यक्ति जिनका नाम था मोहनलाल सक्सेना, उन्होंने इसका उर्दू में अनुवाद पढ़ा था। तो रखने वाले जवाहरलाल नेहरू, प्रस्ताव, उद्देश्य प्रस्ताव, समर्थन पुरुषोत्तम दास टंडन, टोटल 8। कब पारित हुआ? 22 जनवरी 1947 को पारित हुआ। और यही उद्देश्य प्रस्ताव आगे चलकर हम पढ़ेंगे कि वर्तमान भारतीय संविधान में किसकी भूमिका निभा रही है, तो उद्देशिका या प्रस्तावना की भूमिका निभा रही है, जो कि हमारे कोर्स में और जिसे हमने पढ़ना है। जवाहरलाल नेहरू के द्वारा रखा गया उद्देश्य प्रस्ताव ही वर्तमान भारतीय संविधान में उद्देशिका या प्रस्तावना के रूप में कार्य कर रही है, जहां समय संविधान निर्माताओं के भावी स्वरूप, लोकतांत्रिक गणराज्य के भविष्य फल की क्या मिलती है, जानकारी मिलती है। तो जब हम प्रस्तावना पढ़ेंगे तो इसका विस्तार करेंगे, लेकिन प्रस्तावना का पूर्ण रूप कहा जाए तो वो प्रस्ताव कौन सा माना जाता है, उद्देश्य प्रस्ताव, या उद्देश्य प्रस्ताव का अगला चरण कहा जाए तो वो क्या माना जाएगा, प्रस्तावना। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बैठकें थी पहले सेशन की। सामान्यतः जैसा कि मैंने आपसे कहा कि दूसरी बैठक हो गया, चौथी बैठक हो गया, ये कम महत्वपूर्ण है, इसलिए कई बार पहली बैठक 9 को बताकर दूसरी बैठक डायरेक्ट 11 को बताया जाता है, तीसरी बैठक डायरेक्ट 13 को बताया जाता है। लेकिन चूंकि आप आरएस की तैयारी कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि पहली बैठक 9 दिसंबर 1946, दूसरी बैठक 10 दिसंबर 1946, तीसरी बैठक 11 दिसंबर 1946, चौथी बैठक 12 दिसंबर 1946, पांचवी बैठक कहा जाए तो वो कौन सी हो जाएगी, 13 दिसंबर 1946 को। तो एग्जामिनर बाकायदा आपसे प्रश्न रख सकता है, कथन ए कि संविधान सभा की चौथी बैठक में उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया, तो कथन क्या हो जाएगा, असत्य। संविधान सभा की पांचवी बैठक में उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया तो ये कथन सही होगा। ये नहीं कि आप वहां पर तीसरी बैठक के आधार पर इस प्रश्न को क्या कर दो, कथन को गलत कर दो। बाकायदा पांचवी बैठक में उद्देश्य प्रस्ताव को क्या किया गया था, रखा गया था। पारित उद्देश्य प्रस्ताव कब हुआ है, तो 22 जनवरी 1947 को। तो ये जो हमने पहली पांचों की पांचों बैठकें देखी है, वो सारी बैठकें हमें याद होनी चाहिए। कौन अस्थायी सभापति बना, कौन उपसभापति बना, कौन अध्यक्ष बना, कौन उपाध्यक्ष बना, इन सारी बातों की हमें जानकारी होनी चाहिए। कौन सी समिति बनी, तो पहली समिति नियम समिति थी, कब रखा गया, कौन सा प्रस्ताव रखा गया, किसने रखा, कितने उद्देश्य थे, किसने समर्थन किया, कब पारित हुआ, ये जितने भी फैक्ट्स हैं ये सारे के सारे फैक्ट्स एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस तरीके की संविधान सभा की कुल कितनी बैठकें हुई थी, तो 167 बैठकें हुई थी और 12 सत्रों के अंतर्गत हुई थी। लेकिन ये जो पहली 5 बैठकें हैं ये हमारे एग्जाम की दृष्टि से कुछ ज्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है और इन पांचों बैठकों की हमें पूर्ण रूप से क्या होनी चाहिए, जानकारी। तो दोस्तों इस क्लास को हम यहीं पर विराम देंगे। अगली क्लास में हम सब देखेंगे कि संविधान निर्माण के लिए जो भी महत्वपूर्ण समितियां गठित की गई, पहली समिति तो हमने पढ़ लिया कि नियम समिति गठित हुई, लेकिन इसके अलावा कौन-कौन सी महत्वपूर्ण समितियां थी और उसमें भी प्रारूप समिति क्या है जिसका भारतीय संविधान निर्माण में सर्वाधिक महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है। इस क्लास को हम सब यहीं पर विराम देंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद। नमस्कार।